दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने वीडियो को वायरल कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपका भी एक यूट्यूब चैनल है जहां पे आप रेगुलर बेसिस पे अपने यूट्यूब चैनल पे काम कर रहे हैं, वीडियोस वगैरह अपलोड किया कर रहे हैं, कम्युनिटी पोस्ट कर रहे हैं, सब कुछ बिल्कुल सही तरीके से वीडियो को एसईओ करके अपलोड कर रहे हैं, टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन बिल्कुल हर चीज़ आप हर चीज़ पे ध्यान दे रहे हैं, हर चीज़ को आप बढ़िया तरीके से कर रहे हैं, अपनी वीडियो को अच्छे तरीके से हंड्रेड परसेंट एसईओ करने के बाद ही आप अपने वीडियो को अपलोड कर रहे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर आपका वीडियो एक भी वायरल नहीं हो रहा है। फिर लीजिए आपके वीडियो में views ही नहीं आ रहा है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी वीडियो को वायरल कैसे कर सकते हैं, या फिर जो भी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जो भी ट्रिक बताने वाला हूँ, या फिर जो भी सेटिंग बताने वाला हूँ, आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो में जो भी आपको ट्रिक बताने वाला है, फिर जो भी सेटिंग बताने वाला हूँ, जो भी मेथड बताने वाला हूँ, अगर आप इस मेथड को फॉलो करते हैं तो आपका भी वीडियो वायरल जाना स्टार्ट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हंड्रेड परसेंट आपका भी वीडियो वायरल होना स्टार्ट हो जाएगा। सो दोस्तों आप बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, लास्ट तक देखिए, पाँच मिनट इस वीडियो को देख लीजिए कि ताकि आपको अगला कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े कि वीडियो वायरल कैसे करें। दोस्तों चलिए उससे पहले मैं अपने वीडियो को दिखाता हूं कि जो भी मेरा वीडियो वायरल गया है उस वीडियो में मैंने वो सेटिंग वो ट्रिक मैंने ऑन कर रखा है, तब जाके मेरा वीडियो वायरल हो रहा है। तो चलिए दोस्तों पहले मैं अपना वाईटी स्टूडियो ओपन कर लेता हूं, उसके बाद मैं आपको हर चीज़ दिखाता हूं। तो चलिए यहाँ से मैंने मैं अपना फ़ोन का वाईटी स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने वाईटी स्टूडियो ओपन कर रखा है। उसके बाद क्या है ना, आप कंटेंट वाले ऑप्शंस पे आना है। कंटेंट वाले ऑप्शंस पे मैं मैं अपने आ गया हूँ। उसके बाद आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं तीन वीक पहले मतलब इक्कीस दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ था। उस वीडियो में अठारह हज़ार views चला गया है। दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो पे मैं टच करता हूँ और इस वीडियो को आप जो इस वीडियो परफॉर्मेंस पे जैसे ही मैं जाता हूँ तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं अठारह हज़ार छः सौ views मेरा इस वीडियो पे चला गया है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या views ऐसे ही आ गया है। दोस्तों इस वीडियो पे views आने के लिए उस उस ट्रिक को लगाया है मैंने, उस सेटिंग्स को ऑन किया है, तब जाके यहाँ पे वीडियो में views आया हुआ है। अगर आप ऐसे सोच रहे हैं कि मैं वीडियोस अपलोड करता जाऊंगा करता जाऊंगा एक ना एक वीडियो वायरल हो जाएगा, दोस्तों यहाँ पे कंपटीशन बहुत ही हाई हो चुका है यूट्यूब पे। आप सोच नहीं सकते हैं उतना हर दिन चैनल यहाँ पे क्रिएट होता जा रहा है। आप जितना सोच नहीं सकते उतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन हर दिन यहाँ पे हाई लेवल होता जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे यूट्यूब पर जल्दी ग्रो कर करना ग्रो कर पाना अब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ट्रिक लगाना ही पड़ेगा, आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग्स करना ही पड़ेगा, तभी जाके आपका वीडियो वायरल होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखिए पहले मेरा अठारह हज़ार छः सौ views आ चुका है। इस इस views को आप देखिए, ये views को मैंने लाने के लिए वो सेटिंग्स ऑन किया तब जाके यहाँ पे वीडियोस आया है। तो चलिए दोस्तों ये मैं आपको बताऊंगा कौन सा सेटिंग्स है या फिर क्या ट्रिक लगाया मैंने तब जाके ये views आया हुआ है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं रीच वाले ऑप्शंस पे मैं चला जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए इंप्रेशन कितना भेज रहा है। दोस्तों अगर आपका वीडियो में views चाहिए ना तो सबसे ज़्यादा क्या होना चाहिए, इंप्रेशन जाना चाहिए। जब तक दोस्तों आपके वीडियो में इंप्रेशन नहीं जाएगा आपके वीडियो में अच्छा खासा views नहीं आ सकता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यूट्यूब दो लाख तेरह हज़ार लोगों के पास मेरा वीडियो का इंप्रेशन डाला है, दो लाख तेरह हज़ार लोगों के पास इंप्रेशन दिया है, तो, तो यहाँ पे जाके मेरा अठारह हज़ार छः सौ views आया हुआ है। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि अगर आपको अपने वीडियो में views चाहिए तो उसके लिए इंप्रेशन हाई करना पड़ेगा। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको क्या सेटिंग करना पड़ेगा, फिर कह लीजिए क्या ट्रिक लगाना पड़ेगा ताकि आपका वीडियो वायरल हो। उससे पहले मैं अपने वीडियो का जो views दिखा दे रहा हूं वो आपको यकीन हो जाए कि हाँ वीडियो में अच्छा खासा views आया है, ताकि आप भी सीख के उस अपने वीडियो को वायरल कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों मैं अपना एक दूसरा वीडियो दिखाता हूँ जिस पर अच्छा खासा views आया हुआ है और उस, उस वीडियो को मैंने कुछ दिन पहले ही अपलोड किया हुआ। तो चलिए यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों चौबीस हज़ार views आया हुआ है इस वीडियो पे। वीडियो परफॉर्मेंस पे जैसे ही टच करता हूँ तो चौबीस हज़ार दो सौ वीडियो पे views आया हुआ है। आप यहाँ से मैं आपको क्लियर दिखा रहा हूँ, चौबीस हज़ार दो सौ चौवालीस views आया हुआ है, लेकिन मैं चौबीस हज़ार ही आपको बता रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर रीच वाले ऑप्शंस पे जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एक लाख छियालीस हज़ार आठ सौ लगभग इंप्रेशन लोगों के पास यूट्यूब पहुँचा चुका है। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि अगर आपको वीडियो में views चाहिए तो उसके लिए इंप्रेशन हाई करना पड़ेगा। दोस्तों आप अगर इंप्रेशन हाई करना नहीं जानते हैं, इंप्रेशन कैसे बढ़ाएं, तो दोस्तों इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। आप इस कमेंट, इस वीडियो को, इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिएगा इंप्रेशन को किस तरह से बढ़ाते हैं, ये भी मैं अगला टॉपिक पे वीडियो बना के ला दूंगा कि ताकि आप अच्छे तरीके से समझ जाएँ। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताने वाला हूँ सीक्रेट सेटिंग की क्या करना चाहिए कि ताकि आपका भी वीडियो वायरल जाए। अब चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। मान लीजिए आप कोई भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं, जो भी आप वीडियो को अपलोड कर रहे हैं उस वीडियो का सबसे मेन टॉपिक क्या होता है दोस्तों, उस वीडियो आपने जो भी वीडियो बना लिया है उस वीडियो का सबसे मेन पार्ट क्या होता है, उस वीडियो का टाइटल। उस वीडियो का जो आप जो भी आप टाइटल देना चाहते हैं वो टाइटल आप दीजिए। टाइटल देने के बाद क्या करना है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं टाइटल देने के बाद क्या करना है, टाइटल देने के बाद आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन पे आना है। अब डिस्क्रिप्शन पे आने के बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपने जो टाइटल दिया हुआ है उस टाइटल को आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले यहाँ पे कॉपी और पेस्ट कर देना है। जैसे आप कॉपी और पेस्ट करते हैं उसके बाद, उसके बाद क्या करना है, आपको अपने डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड को यहाँ पे टाइप करना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, कीवर्ड को टाइप करना पड़ता है। मान लीजिए आप अपने वीडियोस बनाए हुए हैं, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएं, फिर कह लीजिए views kaise badhaye, फिर कह लीजिए वॉच टाइम कैसे इंक्रीज करें। मान लीजिए आपका जो भी कैटेगरी का टॉपिक होगा, मान लीजिए आप फूड कैटेगरी से बनाते होंगे तो आप इस तरह का टाइटल सर्च करते होंगे, मटर पनीर का सब्जी कैसे बनाएं, भिंडी का सब्जी कैसे बनाएं, इस तरह का अगर आप कुछ सर्च करते होंगे तो दोस्तों आपका वो कीवर्ड होता है। तो यहाँ पे मेरे कैटेगरी का जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में उसमें से मेरा ये जो वीडियो का टाइटल है उस वीडियो का टाइटल आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले यहाँ पे कॉपी और पेस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद क्या करना पड़ेगा दोस्तों, Your Quries करके आपको सारा ट-, आपको कीवर्ड यहाँ पे लिखना पड़ेगा। मतलब जो लोग सर्च करते हैं किस किस तरह से लोग सर्च कर सकते हैं, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएं, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाते हैं, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाया जाता है, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएं youtube पर, इस तरह से लोग कैसे आपको, आपको लोगों को माइंड को पढ़ना पड़ेगा। मतलब लोग किस तरह से सर्च कर सकते हैं, लोग क्या-क्या सर्च कर सकते हैं, इस तरह से आपको यहाँ पे क्या करना होगा, कीवर्ड में आके आपको यहाँ पे लिखना होगा। कीवर्ड में आपको यहाँ पे आके हर कीवर्ड, जितना सारा आपके माइंड में कीवर्ड आ रहा है, सारा कीवर्ड आपको यहाँ पे आके पेस्ट करना होगा। दोस्तों अगर आप कीवर्ड लिखने नहीं जानते हैं कि आपको कीवर्ड फाइंड करना नहीं जानते हैं, कीवर्ड फाइंड कैसे करें, तो दोस्तों आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिख दीजिएगा। मैं अगला अगला वीडियो उस टॉपिक पे भी ले आऊँगा कि कीवर्ड कैसे, किस तरह से लिया जाता है, कीवर्ड कहाँ से लिया जाता है, कीवर्ड को फाइंड कैसे करें कि ताकि आपका वीडियो अच्छा खासा एसईओ हो। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे कीवर्ड भी अच्छा खासा कर रहे हैं, कीवर्ड भी अगर सही तरीके से लिख रहे हैं, तो चलिए अब दोस्तों आपको फाइनल मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे करना क्या होगा। अगर आपको वीडियो को वायरल करना है तो अभी आप ध्यान से देखिए, इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिए और ध्यान से देखिए, मैं अभी जो बताने वाला हूँ बस उसे ही ध्यान से देखिएगा। दोस्तों अपने वीडियो में सबसे पहले टाइटल लगाइए, डिस्क्रिप्शन लिखिए, उसके बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे पहले मैं चलिए आप आपको टैग लगाना है। जो भी आप टैग लगाना चाहते हैं आप यहाँ पे आपको सारा टैग लगाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो भी अपने वीडियो का जो भी वीडियो से रिलेटेड टाइटल है उससे रिलेटेड मैंने यहाँ पे टैग लगाया हुआ है। तो आपको क्या करना है, टाइटल लिखना है, डिस्क्रिप्शन लिखना है, उसके बाद टैग लिखना है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको आपको सीक्रेट बताता हूँ कि यहाँ पे करना क्या है, तब जाके आपका वीडियो वायरल होगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल मैं आपको जेन्युइन बात बता रहा हूँ और बिल्कुल सही बता रहा हूँ। ऐसा मत सोचिएगा कि आगे चल के इस सेटिंग्स को ऑन कर दूंगा या फिर इस सेटिंग्स को अपने वीडियो में लगा दूंगा, ट्रिक को लगा दूंगा तो आगे चल के मेरे वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम या फिर कर लीजिए स्ट्राइक वगैरह या फिर कर लीजिए आपके चैनल में किसी भी तरह का इशू हो सकता है जब आप चैनल को मोनेटाइज करने जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह का कोई भी इशू नहीं होने वाला है, एक परसेंट का इशू होने वाला नहीं है। दोस्तों आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए और अच्छे तरीके से सीखिए, आपका भी वीडियो वायरल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, डिस्क्रिप्शन पे टच करना है और यहाँ पे जो भी आप लिखते हैं कीवर्ड वगैरह लिख देना है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, अब यहाँ पे आपको हैशटैग का यूज करना है। जी हाँ दोस्तों, अब आपको यहाँ पे हैशटैग को यूज करना है। बिल्कुल आप यहाँ पे ध्यान से सुनिए, अब आपको हैशटैग को यूज करना है। मान लीजिए आप जो भी टाइटल पे वीडियो बनाए हुए हैं सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएं, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे हैशटैग में सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएँ ये आपको लिखना है, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाते हैं ये आपको लिखना है, सब्सक्राइबर बढ़ाएं यूट्यूब पर, इस तरह से आपको तीन चार पहले आपको हैशटैग लगाना है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कितना सारा हैशटैग को यूज किया हुआ है। यहाँ पे नीचे में आप देख सकते हैं कितना सारा मैंने यहाँ पे हैशटैग का यूज किया हुआ है। दोस्तों इसी हैशटैग के इसी हैशटैग के मदद से मेरा वीडियो वायरल गया है। दोस्तों अभी मैं आपको इसका खासियत बताने वाला हूँ, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कितना सारा यहाँ पे हैशटैग लगाया हुआ है। यहाँ पे मेरे जो कैटेगरी के बड़े-बड़े क्रिएटर हैं, फिर कह लीजिए बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं, उस उनको भी मैंने यहाँ पे हैशटैग में यूज किया हुआ है। दोस्तों क्यों पता है, जब इनके हैशटैग को मैंने यूज किया हुआ है तो इनके सब्सक्राइबर्स के इनके सब्सक्राइबर के पास मेरा वीडियो रिकमेंडेड करता है यूट्यूब। मतलब इन इनका अगर हैशटैग को मैं यूज कर लूँगा तो इनके सब्सक्राइबर जो होते हैं, जो भी इनके सब्सक्राइबर्स हैं, उन उनके पास मेरा वीडियो रिकमेंडेशन में जाने लगता है। तो वो क्या करते हैं कि अगर वो उनका कोई वीडियो देख रहे हैं तो उनके वीडियो के नीचे मेरा वीडियो रिकमेंडेड करने लगता है, तो वो मेरे वीडियो को भी टच करके देख लेते हैं। तो इस तरह से आपका वीडियो वायरल जाता है दोस्तों।
जो भी मैं आपको बताऊं बिल्कुल जेन्युइन बात बताऊं दोस्तों, अगर आप अपने वीडियो में हैशटैग का यूज नहीं करते तो आप अपने वीडियो में हैशटैग का यूज करिए और अपने जो भी कैटेगरी से आप रिलेटेड है, जो भी कैटेगरी से आप वीडियो बनाते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, फूड्स हैं, या फिर कह लीजिए स्पोर्ट्स हैं, या फिर कह लीजिए आप जो भी कैटेगरी से अपने चैनल बनाए हुए हैं उस कैटेगरी में बड़े बड़े क्रिएटर को फॉलो करिए और उस बड़े बड़े क्रिएटर को आप क्या करिए, डिस्क्रिप्शन में यूज करिए हैशटैग को लगा के, हैशटैग लगा के उस बड़े बड़े क्रिएटर को नाम को यहाँ पे यूज कर दीजिए कि ताकि उनके सब्सक्राइबर्स के नीचे, उनके सब्सक्राइबर के उनके सब्सक्राइबर जो भी वीडियोस देखते हैं उस वीडियो के नीचे आपका वीडियो रिकमेंडेशन में शो करें, तभी दोस्तों आपका वीडियो जाके वायरल होगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि हम वीडियोस वगैरह अपलोड करेंगे और ऐसे ही रेगुलर बेसिस पे काम करेंगे, आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एसईओ करके भी अगर वीडियोस को अपलोड करते हैं तो कॉम्पिटिशन इतना हाई हो चुका है कि अभी यूट्यूब पर ग्रो कर पाना बहुत ही मुश्किल हो रहा हो रहा है दोस्तों। यहाँ पे यूट्यूब पे हर कोई लोग अपना करियर बनाने के पीछे पड़ चुका है और यहाँ पे जितना सोच नहीं सकते उससे ज़्यादा हर दिन यहाँ पे यूट्यूब पे चैनल क्रिएट हो रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको यही बताना चाहता है कि अगर आप अपने वीडियो को वायरल करना चाहते हैं तो हैशटैग को यूज करिए। मेन टॉपिक था दोस्तों, मेन पार्ट था इस वीडियो का हैशटैग को यूज करना। जी हाँ दोस्तों, आप जिस भी कैटेगरी से, आपका जिस भी कैटेगरी से चैनल बना हुआ है उस कैटेगरी में सबसे बड़े बड़े क्रिएटर को फॉलो करके आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे हैशटैग लगा के उन बड़े बड़े क्रिएटर का नाम यूज कर दिए, उन बड़े बड़े क्रिएटर के चैनल का नाम यहाँ पे ऐड कर दीजिए ताकि उनके सब्सक्राइबर जो भी वीडियोस वगैरह देखेंगे उस वीडियो के नीचे रिकमेंडेशन में आपका वीडियो शो करे। सो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यार कोई भी सवाल हो तो कमेंट कमेंट कर दीजिएगा। मिलता हूँ फिर एक अगले नए वीडियो से, तब तक जय हिंद जय भारत।